हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jitendra M R study पर। दोस्तों मैं हूं Jitendra MR Yadav. आज हम लोग प्रतिशत यानी परसेंटेज का पार्ट चार देखेंगे। पार्ट थ्री तक हो चुका है। अगर आप नहीं देखे हैं पार्ट तीन तक तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं। तो आइए तो आज हम लोग प्रतिशत का पार्ट फोर के साथ कुछ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अनुपात एक अनुपात आठ का प्रतिशत रूप क्या है। जैसे देखिए तो एक अनुपात आठ है, एक अनुपात आठ का प्रतिशत रूप बताना है। तो एक और अनुपात का मतलब होता है बट्टा, नीचे आठ आ जाएगा। उसके बाद कहा गया है कि एक अनुपात आठ का प्रतिशत रूप, तो प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करेंगे। अब आपको क्या करना है, देखिए तो अब क्या करना है, एक सौ को एक से गुना करेंगे तो एक सौ हो जाएगा और नीचे आठ आ जाएगा, यानी एक सौ बटा आठ हो गया। आठ से अगर एक सौ में भाग देते हैं तो बारह दशमलव पांच प्रतिशत हो जाएगा, बारह दशमलव पांच प्रतिशत हो गया, तो जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो किसी संख्या का छिहत्तर प्रतिशत पंचानवे है, वह संख्या क्या है। तो किसी संख्या का तो पता नहीं है संख्या क्या है, तो मानते हैं, देखिए तो माना कि संख्या बराबर x, माना कि संख्या बराबर x, संख्या पता नहीं है कितना है, तो मान लिया माना कि संख्या x है। तो देखिए तो क्वेश्चन में कहा गया है किसी संख्या का, तो किसी संख्या तो मान लिया माना कि संख्या x है, तो x का का मतलब गुना होता है, का मतलब गुना छिहत्तर प्रतिशत। देखिए तो छिहत्तर और प्रतिशत का मतलब बटा में एक सौ, छिहत्तर प्रतिशत है, लेकिन लिखेंगे इसको तो छिहत्तर और प्रतिशत का मतलब बटा में एक सौ कितना है तो पंचानवे हो जाता है। अब आपको क्या करना है, देखिए तो उन्नीस चौक छिहत्तर हो जाता है, पच्चीस चौक एक सौ हो जाता है, यानी कि चार का टेबल उन्नीस बार पढ़ेंगे तो छिहत्तर हो जाएगा और चार ही का टेबल पच्चीस बार पढ़ेंगे तो एक सौ हो जाएगा। देखिए तो बराबर है, बराबर में ऊपर से ऊपर और नीचे से नीचे कट जाता है, क्रॉस गुना होता है। देखिए तो उन्नीस पचे पंचानवे। अब देखिए तो यहाँ एक्स हो गया। अब क्या करना है, जैसे यहाँ पांच है तो पांच, अब इधर देखिए तो ये जो है पच्चीस भाग में है, इधर भाग में है तो उधर जाएगा तो गुना में हो जाएगा, यानी पांच गुना पच्चीस करेंगे तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा। तो कहा गया था प्रश्न में कि वह संख्या क्या है, तो वह संख्या 125 है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक दिन का कितना प्रतिशत चार घंटे व तीस मिनट होता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे यहाँ चार घंटा तीस मिनट है तो देखिए तो चार घंटे तीस मिनट को अगर लिखते हैं तो इसको लिख सकते हैं, देखिए तो चार पूर्णांक वन बाई टू यानी साढ़े चार, तो चार पूर्णांक वन बाई टू घंटा। अब देखिए तो प्रश्न में कहा गया एक दिन का कितना प्रतिशत चार घंटा तीस मिनट होता है, तो देखिए तो इसको लिखते हैं चार पूर्णांक वन बाई टू, और एक दिन में आप जानते हैं कि चौबीस घंटा होता है तो नीचे चौबीस आ जाएगा। उसके बाद प्रतिशत में बदलेंगे तो सौ से गुना करेंगे। अब क्या करना है देखिए तो चार दूनी आठ, आठ एक नौ हो जाएगा, तो यहाँ नौ बटा दो, और यहाँ देखिए तो चौबीस और नहीं कुछ तो नीचे एक। अब प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना किए हैं। देखिए तो अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ देखिए नौ बटा दो है तो नौ बटा दो, और बटा के बटा में है, मेन बटा ये है, बटा के बटा में है यानी भाग में, अगर गुना में जाएगा तो उल्टा पुल्टी हो जाएगा। देखिए तो नीचे एक है तो ऊपर चला जाएगा, और चौबीस यहाँ गुना में है तो भाग में आ जाएगा, और यहाँ गुना है तो एक सौ। अब आपको क्या करना है, जैसे देखिए तो यहाँ काटते हैं, छह चौक चौबीस हो जाएगा और पच्चीस चौका एक सौ हो जाएगा, यानी कि चार का टेबल छह बार पढ़ते हैं तो चौबीस, और चार का टेबल पच्चीस बार पढ़ते हैं तो एक सौ। अब देखिए तो तीन दूनी छह हो जाएगा और तीन तिया नौ हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए तो जैसे कि आप गुना करते हैं तो ये हो जाता है पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर हो जाएगा। उसके बाद देखिए तो देखिए तो पच्चीस तिया पचहत्तर और दो गुना दो तो चार। देखिए तो चार से अगर पचहत्तर में भाग देंगे तो ये आ जाएगा अठारह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक संख्या का तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत एक सौ है तो मूल संख्या क्या है। जैसे देखिए तो एक संख्या का तो संख्या तो पता नहीं है, तो पिछला क्वेश्चन जैसा है। देखिए तो माना कि संख्या बराबर x मान लिए है, माना कि संख्या बराबर x, तो देखिए तो एक संख्या का तो माना कि एक संख्या क्या है, x है, तो x का का मतलब गुना और तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत। देखिए तो तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत को ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत को हम लोग लिख सकते हैं। देखिए, तैतीस गुना तीन करेंगे तो निन्यानवे निन्यानवे एक एक सौ। एक सौ बटा में ये तीन हो जाएगा और प्रतिशत का मतलब होता है बटा में एक सौ। तो देखिए तो एक सौ से एक सौ कट जाएगा तो यानी एक बटा तीन। तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत को एक बटा तीन लिख सकते हैं। देखिए तो तो क्वेश्चन में कहा गया है कि एक संख्या का तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत तो x का का मतलब गुना और तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत डेट इज एक बटा तीन और हो जाता है एक सौ। तो देखिए तो अब x एक सौ इधर देखिए तो तीन भाग में है तो बराबर की उस साइड जाता है तो गुना में हो जाएगा। अगर एक सौ को तीन से गुना करेंगे तो तीन सौ हो जाएगा। यानी कि तो मूल संख्या क्या है तो तीन सौ है, मूल संख्या तीन सौ है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो पाँच अनिवार्य विषयों में एक परीक्षार्थी ने 60 प्रतिशत औसत अंक प्राप्त किए थे। दो वैकल्पिक विषयों में उसने बराबर बराबर अंक प्राप्त किए थे और इन दोनों विषयों के अंक जुड़ने पर उसका औसत चार प्रतिशत गिर जाता है। उसने प्रत्येक वैकल्पिक विषय में कितने अंक प्राप्त किए थे? देखिए तो पहले तो पाँच विषय कोई विद्यार्थी परीक्षा दिया है जिसमें साठ प्रतिशत औसत अंक लाया। जैसे देखिए तो पाँच विषय का परीक्षा दिया है तो पाँच और प्रत्येक सब्जेक्ट में साठ प्रतिशत डेट इज साठ नंबर लाया है तो पाँच गुना अगर साठ करते हैं तो यहाँ तीन सौ हो जाएगा। अब देखिए तो दो वैकल्पिक विषय है तो पहले पाँच था, दो बढ़ गया, वैकल्पिक है दो बढ़ा तो पाँच दो सात हो जाएगा। सात विषय बढ़ा, उसके बाद जो है औसत अंक जो है चार प्रतिशत गिर जाता है। पहले साठ प्रतिशत था, अब चार प्रतिशत गिर गया, यानी घटा है तो साठ में से अगर चार घटाते हैं तो छप्पन हो जाता है, छप्पन प्रतिशत। यहाँ प्रतिशत मान लीजिए छप्पन गुना सात करते हैं तो तीन सौ बिरानवे हो जाएगा। अब देखिए तो तीन सौ बिरानवे में से तीन सौ घटाएँगे तो यहाँ बिरानवे हो जाएगा, जो कि दो विषय का योग दिया हुआ है, दो विषय का योग दिया हुआ वैकल्पिक विषय है, दो विषय का योग बिरानवे हो गया तो प्रत्येक विषय बराबर निकालेंगे तो प्रत्येक विषय बराबर देखिए तो बिरानवे, दो विषय है तो दो से भाग देंगे तो यहाँ छियालीस हो गया, यानी प्रत्येक विषय छियालीस नंबर। डेट इज प्रतिशत में बोलेंगे तो यहाँ छियालीस प्रतिशत लिख देंगे, चूंकि सब प्रतिशत में यहाँ साठ प्रतिशत था, यहाँ छप्पन प्रतिशत, इसीलिए यहाँ छियालीस प्रतिशत हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक संख्या में बयालीस प्रतिशत और 28 प्रतिशत के बीच दो सौ दस का अंतर है, इस संख्या का उनसठ प्रतिशत क्या है? एक संख्या में बयालीस प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत के बीच का अंतर, देखिए तो, तो लिखते हैं जैसे बयालीस प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत के बीच का अंतर, अंतर मतलब घटाव, और दिया हुआ है कितना है तो 210। यहाँ देखिए तो प्रतिशत में है और यहाँ रियल मान है 210। कहा गया था बयालीस प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत के बीच अंतर, तो अंतर मीन्स घटाव और रियल मान दिया हुआ है 210। अब देखिए तो बयालीस में से अट्ठाईस घटाते हैं तो चौदह प्रतिशत हो जाएगा। चौदह प्रतिशत का मान देखिए तो 210 हो गया। अगर एक प्रतिशत का मान निकालेंगे तो 210 अब बटा में चौदह, देखिए तो सात दूनी चौदह यहाँ हो जाएगा और सतिया इक्कीस, यानी तीन पर शून्य तीस, दूसरे काटते हैं तो ये पंद्रह बार में कट जाएगा, यानी एक प्रतिशत का मान पंद्रह हो गया। तो उनसठ प्रतिशत का मान निकालना है तो उनसठ प्रतिशत बराबर देखिए तो उनसठ गुना एक प्रतिशत का मान पंद्रह, तो उनसठ गुना पंद्रह करते हैं तो यहाँ देखिए तो हो जाएगा आठ सौ पचासी। उनसठ गुना पंद्रह करेंगे तो आठ सौ पचासी, यानी उनसठ प्रतिशत का मान आठ सौ पचासी, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।